हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर रचना होमेपेथिक फिजीशन आज मैं आप लोगों को होमेपेथिक में फीवर की रेमेडियस बताऊंगे जो पर्मनेंट क्योर करती है और हीलिंग करती है फीवर मीन्स क्या होता है हाई टमप्रेजर इन आवर बॉड़ी इसे पैरेग्जी और हाइपर टेरेमिया भी कहते हैं इसके आवरेज वॉलूज होती है 98 डिग्री फेरनहाइट टू 100 डिग्री फेरनहाइट 36 टू 37 डिग्री सेल्सियस फीवर के कॉज़स क्या है फीवर के कॉज़स अनेक कारण होते हैं जैसे कि मैंने पहले आपको बताया है कि स्टेफाइ इल्टो कोकस की ग्रूप होते हैं ग्रूप 1, A, B और बैक्टेरियल इंफेक्षिं ग्राम पॉजिटिव ग्राम निगेट्यू एन अधर बैक्टेरियल इंक्लूटेट संक्रमट जो होते हैं वैसे वाइरस, फंगस, पैरसाइट, प्रोटोजोन प्रियोंड डिशीजिस के कारण होते हैं फीवर के साइनिंग सिम्टम्स क्या हैं लक्षन क्या होते हैं फीलिंग कोल्ड ठंड जैसी महसूस होना शिवरिंग होना कपकपन होना लेक ओफ एपिटाइट भूक ना लगना डिहाइडरेशन डिप्रेशन हाइपर एलजिया बॉड़ी पेंट जैसे फैब्रोम एलजिया भी कहते हैं वीकनेस, कमजोरी, स्लिपनेस नेन पूरी ना होना, स्वेटिंग मतलब पसी ना आना फीवर कई तरीके के होते हैं जैसे टॉइफाइट इसकारलेट, डेंगू मलेरिया, चिकनगुनिया मियादी, ब्रेन फीवर एक्सेक्टरा फीवर होते हैं पर आज मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ पैरेक्जिया की मैडिसन्स बताऊंगे हाइपर्थेर्मिया, ओनली फीवर जन्नल फीवर जिसने कहते हैं उनकी होमेपेथिक रेमिडिस बताऊंगे और अपने नेक्स्ट वीडियो में मैं टाइफ़ाइट फीवर की रेमिडिस बताऊंगे वन बाइवन करके एकी फीवर की मैडिसन्स में बताऊंगे पैरेक्जिया की होमेपेथिक मैडिसन्स होती है अगर आपको इस्ट्रेस है टेंशन है एंग्जाइटी है तो एको नाइट मैडिसन यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बोडी पेंज जादा है या मूव होने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप ये ब्रवाइनिया एल्प यूज़ कर सकते हैं थर्ड रैस्टोक्स टू हंडे टू टाइम सदे फॉर वन विक रैस्टोक्स आप पहले भी मैं बता चुक हूं किन कंडिशन में यूज़ करना है अगर वेदर चेंज हुआ है या आप बाहर से धूप से आए हैं और ठंडा पानी पी लिया यह ठंडे से ना आया और गरम में किसी ठंडे और गरम की वज़े से अगर आपको फीवर आया है तो आप रैस्टोक्स मैडिसन यूज़ कर सकते हैं डाइट इंस्ट्रिक्शन आपको वैसे ही फॉलो करना है जैसे मैंने अपने पहले वीडियो में बता रखा है और आपको अगर कुछ कोशन्स पूछने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं